अज़ दोस्तों आज दक्षिन मुखी मकान से बास्तु प्लान योजना हम बताने जा रहे हैं अर्था दक्षिन मुखी मकान का बास्तु कैसा होगा जो आपके लिए शुब होगा थलदाई होगा आपको अच्छा लाब देगा आपको उसमें समस्या भीहिन होगी और कोशिश करेंगे कि कोई बास्तु दोस् उत्पन ना हो पाए क्योंकि अगर बास्तु दोस् उत्पन होगा तो आपके जीवन में कई समस्याएं ये देने वाला छेतर माना जाता है अब ध्यान से बेहस्तितो करके अंत तक देखें कि कैसे ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अच्छा सुभकारी हो सकता है सबसे पहले आते हैं कि बास्तु से यह प्लॉट है वह प्लॉट के अकार पर ही सारा चिद निर्वर करता है प्लॉट का अकार अगर बरगाकार है तो बहुत अच्छा है या आयताकार है तो बहुत अच्छा है अब इसके बाद जब plot हो जाता है तो हम चुकि निर्मान करने के बक्त में ये कर सकते हैं कि इसका धाल जो है हमको देना है दक्षिन से उत्तर की तरह तो ये अगर आपने कर लिया तो बास्तु बहुत सारे नियम इस पर निर्वर कर लिया अब हम इसको निकालेंगे सबसे पहले कि इसका जो है सो सेंटर पॉइंट साउथ कहां आता है क्योंकि सेंटर साउथ पॉइंट निकालना बहुत ज़रूरी है अर्थात 180 डिगरी आपके plot के बीच में अगर आ रहा है तो समझे आपका बास्तूस के अनुकूप बनने में शु पहले इसके केंद्र को छेत्र को निकालेंगे अर्था चारो कोनों में कीलगर करके एक रशी क्रीचेंगे जहां क्रॉस करेगा उस पॉइंट पर अपना कमपास रख देंगे मोवाइल रख देंगे प्लें जगह बना करके और उसके बाद देखेंगे कि 180 डिगरी आ रहा है जीरो डिगरी कहां रहा है जीरो डिगरी अगर आपका ठीक उत्तर के मध में आ रहा है और 180 डिगरी ठीक आपके सेंटर साउथ में आ रहा है अर्था दक्षिन के मध में आ रहा है तो आप निफिक्र हो जाएं आपका बास्तू के अनुप बनने जा रहा है सबसे पहले लेंगे कि मेन गेठम को तीसरे चौथे पद मी लेना है चौथा सर्वस्रेश्ठ है, अगर चौथे में आपका गेठ पुरा नहीं बन पा रहा है तो आप ये समझीए कि तीसरे पद भी ले सकते हैं ये अगर बरगाकार का रूप में है तो 50-250 ले ले, या आयताकार के रूप में है तो 30-50 का ले ले. उसके बाद जब हमारा सिंटर एकदम बिल्कुल मिला करके देखते हैं सिंटर से एक पद इधर अर्थात अगनी कौन के तरफ आपका गेट आएगा और अगनी कौन से जब चलेंगे नौ भाग में नहरी कौन तक बार देंगे तो ठीक चोथे पद में आपका गेट गेट का आ अनरूप जो है तो डिजाइन नक्सा कप करवा लिजेए उसके बाद हम आते हैं कि इसका गेट आ गया अब हम जो है कम से कम जगा साउथ में छोड़ेंगे साउथ में के वर एक दरवाजा के सीवार कुछ भी छोड़ने की खिर्की त्यानी की आपशक्ता नहीं है तो आप उसके बाद जो है तो आप आजाए अगनी कोन में अगनी कोन में आजाए अगनी कोन में आजाए अगनी कोन में आपको कीचन देना है कीचन जो देना है उसका प्लेट फॉर्म खाना बनाने बक्त में जो है तो पुर्व की और मुखो जो ग्रहनी खाना बनाएंगे उसके बाद पानी का जगा उस जगा पर जो देना है यह उत्तर की दिवाल पर या इशान कौन में आपको देना है अगर यह आपने कर लिया तो समझे बहुत कुछ हद तक कीचन आपके शपूट में कार्ज करने लगेगी ध्यान के रखना है कीचन जब भी बनाएं तो कीचन क कलर आपका जो है सो आफ वाइट हो उसके बाद अगर आफ वाइट नहीं हो सकता है तो हलका आप रेड में ले शकते हैं अगर वो नहीं हो सकता है थो कहरा में ले सकते हैं बहुत अच्छा रिजल्ट देगा उसके बाद मास्टर बेट डूम का निर्मान कर लेते हैं मास्ट आपको SSW के छेतर में आना चाहिए, यहां से ही पानी का निकास होना चाहिए, चुकि आज के लिए देनिस का जितनी भी वेस्था है, नगर निगम स्वेंग करती है, डिजाइन के अबक्त में, इसलिए सेप्रिक केंग की यहां विशक्ता नहीं है, उसके बाद आ जाए, जब मास्टर बेड़ू हो गया, तो उत्तर में और पुर्व में थोरा जगह अधिक छोड़ें, खुला छोड़ें, जैसे आप कहते हैं उसको कि आनल इत्यादी के रूप में मालने हैं, खुला अस्थान या शहर में इसको वासिरिया कहते हैं, तो यहां पर आप खुला अस्था अधिक सधिक छोड़ें, छोटे छोटे पोधें, इत्यादी अगर लगाना हो, ति इसी छेत्र में लगाएंगे, धिहान एक चीज रखना है, कि जो भी मकान बने, वह आपका चारो कौन बढ़ावर हो, कोई छेत्र निकला या कटा हुआ, डिजाइन में नहीं होना चाहिए चुकि हम बास्तू से मकान बनाने जा रहे हैं, तो उस छेत्र में आप इशान कौन में हमने पूजा दे दिया, इशान कौन से हटकर के थोड़ा सा अंडर ग्राउन वाटर टिंक दिय दिया, उसके बाद जो हम आते हैं, पूरा पुर्व के छेत्र में, सिंटर पूर में, य आपका रूम आजाएगा, एक बाइब कोन में आपका रूम आ जाएगा, और अगर आपको लगता है, तो पुर्व में भी एक रूम ले सकते हैं, उत्तर में आप खुला रखेंगे, और पुजा रूम रखेंगे, और हॉल से जुरा हुआ रहेगा, किसी परकार का वहां नि निर्मान नहीं करना है खुला रहेगा होड रहेगा और जो है इत्यादी रखने के बक्त में उसको आप डियाइन कर सकते हैं कि अधिक सधिक भाई सामानवाला नेरिक्ति के तरफ देना है पर्शिम के तरफ देना है या दक्षिन के दिवाल में ही देना है तो इस तरह से हम द इस परकार जब हम डियाइन कर लेते हैं यह भास्तू प्लान के अंतर गता है भास्तू योजना के अंतर गता आता है तो इस नक्से से अगर आपका घर बनता है तो काफी अच्छा शूबकारी होता है और 99% नमस्कार